कि इसको किसी भी पोजेक्ट पर डाल सकते है independent, लेडि deniedано पोड़ेग़, लेडिस लेड़ी कारडिगन्व स्दोप मफलर को आए सब्सक्राइब नेखके अधरwegen में प्यों से यू तोब अकटिए मया प्रवे brightness लिजाइब को चौन अंदीन पलब है और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किये हैं वीडियो पहली पर देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल एकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आए शुरू करते हैं इस डिजाइन को बताना देखिए बहु ऐसे करके यह डिजाइन बना हुआ है तेरा तेरा फंदा का और चार फंदा इसमें एक्ट्रा लिये हैं दो फंदा किनारे का और दो फंदा है यह डिजाइन निकलने के लिए चार फंदा इसमें एक्ट्रा है तो मैं यहां से यहां तक बताऊंगी एकी डिजाइन 20 में यह वाला तो देखिए यह पहला रूह है हम इस तरह बनाएंगे 2 फंद उल्टा धागा आपने तरफ रखेंगे अब यहाँ पर जाली देते हुए 2 को एक करेंगे 2 को एक कर दिये अब फिर 1 2 3 3 फंद सीधा धागा आपने तरफ 1 फंद उल्टा धागा पीछे 3 फंद सीधा 1 2 3 3 फंद सीधा अब यहाँ पर हम 2 को एक करेंगे 2 को एक कर दिये अब इस फंद में जाली देते हुए उल्टा बुनेंगे यह जाली आ गया इस तरह से जाली दे-दिजीए या इस तरह से भी जाली दे सकते हैं ऐसे करके और इसको उल्टा बनाएंगे, दो फंदा उल्टा ये लास्ट का फंदा है तो इसको सीधा बुन के कम्प्लिट करेंगे, रो दो, दूसरा रो उल्टे के तरफ से है धागा पिछे, दो फंदा सीधा, धागा अपने तरफ, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदा उल्टा, धागा पिछे, एक फंदा सीधा, अब इदर से सीधा पर सीधा बुनेंगे, और उल्टा पर उल्टा बुनेंगे, हम हर सलाई में उल्टे के तरफ से उल्टा पर उल्टा और सीधा पर सीधा बुन के कम्प्लिट करेंगे, इस रो को, उल्टे साइड के रो को, दो फंद सिधा है यह लास्ट का फंद है तो इसको उल्टा बोनेंगे रो 3 तीसरा रो सिधे के तरफ धागा आपने तरफ 1, 2 धो फंद उल्टा धागा पीछे एक फंद सिधा धागा आपने तरफ अब यहाँ पर फिर जाली देते हुए दो को एक करेंगे यह जाली आगया, दो को एक करते हैं, अब यहाँ पर दो फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, धागा अपने तरफ, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पिछे करेंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, अब दो को एक करेंगे, धागा अपने तरफ, एक फंदा सीधा और एक जाली, एक फंदा सीधा, एक जाली, अब यहाँ पर दो फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पिछे करेंगे, यह लास्ट का फंदा है, तो इसको सीधा बुनेंगे, रो 4 अब जो जैसा है उसी तरह बुनना है सीधा पर सीधा रोल्टा पर उल्टा बुनके कंप्लेट करना है रो 4 चार कंप्लेट हो गया अब रो 5 धागा अपने तरफ दो फंदा उल्टा धागा पिछे दो फंद sihधा धागा अपने तरफ अब यहाँ पर दो को एक करेंगे जाली देते हुए दो को एक कर दिये एक फंदा सीधा बुनेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे और दो को एक करेंगे दो को एक कर दिये धागा अपने तरफ फिर एक जाली और दो फंदा सीधा धागा अपने तरफ दो को एक करेंगे सोरी दो फंदा उल्टा बुनेंगे और यह लास्ट का फंदा है तो इसके सिधा बुनके कम्प्लीट करेंगे रो पांच कम्प्लीट हो गया रो छे रो छे जो जैसा है उसी तरह बुनके कम्प्लीट करना है रो 6 कम्पिलीट होगे रो 7 अब रो 7 फिर हम यहाँ पर दो फंद उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे एक दो ती तीन फंद शिधा बुनेंगे धागा अपने तरफ लाएंगे और दो को एक करेंगे जाली देते हुँ दो को एक कर दिये एक जाली आगे एक फंद उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे फिर यहाँ पर दो को एक करेंगे दो को एक कर दिए अब इस फंदा में जाले देंगे एक दो तीन फंदा सीधा धागा अपने तरफ अब फिर यहां पर दो फंदा उल्टा बुनेंगे यह लास्ट का फंदा है तो इसको सीधा बुनके कम्पलीट करेंगे रो साथ कम्पलीट हो गया अब रो आठ जो जैसे है उसी तरफ उनके कम्पलीट करना है अब यह कम्पलीट हो गया अब यहां से हम दूसरा निकालेंगे सेम उसी तरफ रिपिट करेंगे धागा अपने तरफ दो फंदा उल्टा धागा अपने तरफ ही रखेंगे और यहां प यहाँ पर 1, 2, 3, 3 फंदा सिधा धागा आपने तरफ एक फंदा उल्टा फिर 3 फंदा सिधा भुझेंगे 1, 2, 3 फिर हम 2 को एकड़ेक करएंगे अब यहाँ पर जाली देंगे एक जाली देतिए, दो फंदा उल्टा भुझेंगे यह लास्ट के फंदा है तो इसको सिधा बुन के कम्पिलिट करेंगे उल्टे के तरफ से जो जैसा है उसी तरह कम्पिलिट करेंगे अब सिध्य के तरफ से धागा अपने तरफ दो फंदा उल्टा धागा पिछे करेंगे एक फंदा सिधा धागा अपने तरफ अब यहाँ पर दो को एक करेंगे एक जाली देंगे यह जाली दो को एक कर दिए फिर यहाँ पर एक फंदा सिधा एक दो फंदा सिधा धागा पिछे करेंगे दो फंदा सिधा बुनेंगे फिर दो को एक करेंगे पिर यहाँ पर जाली देंगे, एक फंदा सीधा, एक जाली, फिर यहाँ पर दो फंदा उल्टा बुनेंगे, शेम उसी तरह से इसको रिपिट करेंगे, जैसे मैंने नीचे बताई थी, यहाँ पर, उल्टे के तरफ से जो जैसा है उसी तरफ उनके कम्प्लीट करना है उल्टे के तरफ से कम्प्लीट हो गया अब सीधे के तरफ से सीधे के तरफ से धागा अपने तरफ दो फंदा उल्टा धागा पीछे दो फंदा सीधा धागा अपने तरफ अब यहाँ पर दो को एक करेंगे जाली देते लिए एक जाली आगया और दो को एक कर दिए फिर एक फंदा सिधा बुनेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे एक फंदा सिधा बुनेंगे और दो को एक करेंगे पिर यहां पर एक जाली देंगे, एक, दो, दो फंदा सीधा, अब दो फंदा उल्टा बुनेंगे, यह लास्ट का फंदा है तो इसको सीधा बुनके कम्प्लीट करेंगे, उल्टे के तरफ से जो जैसा है उसी तरफ उनके कंप्लीट करना है अब सीधे के तरफ उल्टे के तरफ कंप्लीट हो गया अब सीधे के तरफ फिर हम इस तरफ बनाएंगे एक दो फंदा उल्टा धागा पीछे एक दो ती तीन फंदा सीधा अब यहाँ पर दो को एक करेंगे, एक जाली देंगे, जाली देते हुए दो को एक कर दिये, धागा अपने तरफ एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब यहाँ पर फिर दो को एक करेंगे, एक जाली देंगे, एक, दो, ती, तीन फंदा सिधा, अब यहाँ पर दो फंदा उल्टा यह लास्ट का फंदा है तो इसको सिधा बुनेंगे उल्टे के तरफ से जो जैसा है उसी तरफ बुनके कम्प्लीट करेंगे तो देखिए यह कम्प्लीट हो गया इस तरह से यह डिजाइन बनेगा अब बार बार हम इसी तरह रिपीट करेंगे इस डिजाइन को बार बार रिपीट इसी तरह करेंगे बनके यह इस तरह से आएगा देखिए कितना खुबसूरत डिजाइन लग रहा है उम्मीद करती हूँ आप सभी को जरूर पसंद आएगा यह डिजाइन मेरा विडियो कैसा लगा प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब कर लिजी बेल एकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलत रहे और स्वास्त रहे खुश रहे फिर मिलती हूं मैं कुछ नई डिजान लेकर आप सभी के सांथ